aaj ki video में मैं फिर से आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको फेसबुक के बारे में बताने जा रहा हूं कि आप अपने Facebook Ki watch history kaise delete karen, एक एक करके और सारी इकट्ठी। तो अगर आपको वीडियो आज की अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, comment कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। और अगर आप ऐसे ही वीडियोस और चाहते हैं तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे आपको मेरी हर अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए। तो बिना किसी देर के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपना फेसबुक ओपन करेंगे। फेसबुक पे आ जाने के बाद आप अपने सबसे राइट की तरफ देख सकते हैं थ्री लाइंस के निशान है, इस पर क्लिक करेंगे और नीचे आपको धीरे धीरे स्क्रॉल करना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ हमारे पास पांच चीज़ें खुली हैं, settings, privacy shortcuts, your time on Facebook, language और कोड जनरेटर। हम इसमें से सेटिंग्स को क्लिक करेंगे। क्या पता कईयों के फ़ोन में ऐसे ना मिले तो वो नीचे स्क्रॉल कर करके अपने सेटिंग्स को ढूंढ सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास ऐसा पेज खुल जाएगा। उसके बाद हम नीचे से स्क्रॉल करेंगे धीरे धीरे। नीचे जाते जाते हमारे पास your Facebook information में सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं एक्टिविटी लॉग का, इस पे क्लिक करेंगे हम। एक्टिविटी लॉग पर आ जाने के बाद ऊपर आपको कैटेगराइज का ऑप्शन मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। कईयों के फ़ोन में वो सीधा आपको सामने ऊपर कैटेगरी का ऑप्शन मिल जाएगा और जिनके फ़ोन में नहीं है वो फिल्टर पे पहले ऑप्शन पे क्लिक करें और यहाँ पर पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं कैटेगरीज, इस पे आ जाएं। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और पेज खुल जाएगा। ये देख सकते हैं आप, हमारे पास पेज खुल गया है। तो यहाँ पे लास्ट ऑप्शन है logged actions and other activity, इस पे क्लिक करेंगे हम। कईयों के फ़ोन में अगर ये ऑप्शन नहीं है तो वो नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं, उन्हें वहाँ पे मिल जाएगा सर्च हिस्ट्री मिल जाएगा उन्हें, तो आप उस पर भी देख सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास आप देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन आ गया है वीडियोस you have watched, हम इस पर क्लिक करते हैं। वीडियोस you have watched पे क्लिक कर देने के बाद आप देख सकते हैं हमारी सारी वीडियोस हमारे सामने आ चुकी हैं जो अभी तक हमने देखी हैं, और ऊपर डेट भी मेंशन की है, जुलाई 19 को ये देखी गई थी, जुलाई 18 को ये देखी गई थी एंड सो ऑन। अगर आपको इनमें से किसी को डिलीट करना है तो आप उसके आगे ये थ्री डॉट्स को क्लिक करके डिलीट का ऑप्शन क्लिक कर दीजिए, तो ये खुद ब खुद वहाँ से हिस्ट्री में से डिलीट हो जाएगा। और अगर आपने देखी हुई वीडियो फिर से देखना चाहते हैं तो आप इसे वापस क्लिक कीजिए और आप इसे ज़रूर देख पाएंगे।
उसके बाद अब एक और तरीका है जिससे आप अपनी पूरी की पूरी हिस्ट्री को इकट्ठे डिलीट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको टॉप पे फिल्टर्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियर ऑल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो सारी की सारी हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। तो बस aaj ki video में इतना ही, मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए सी यू। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको किसी और चीज़ की वीडियो चाहिए तो आप नीचे comment बॉक्स में ज़रूर लिखेगा। Thank you.